हेलो दोस्तों, पिछले वीडियो में हमने कबीर के साखियाँ और कबीर के शब्द किए थे। आज इस वीडियो में हम आपके काव्य पाठ का दूसरा चैप्टर raskhan ke savaiye करने जा रहे हैं। तो savaiye का अर्थ होता है हिंदी भाषा के वो वार्णिक छंद जिनको चार पंक्तियों में लिखा जाता है। और savaiye करने से पहले हम रसखान की पृष्ठभूमि के बारे में जानते हैं। रसखान का जीवन परिचय किस प्रकार से है? रसखान एक कृष्ण भक्त मुस्लिम कवि थे। उनका जन्म 1548 के आसपास दिल्ली में हुआ था और उनकी मृत्यु 1628 के लगभग मानी जाती है। उनका मूल नाम सैयद इब्राहिम था। कवि रसखान भक्ति काल के रीति मुक्त काव्य धारा के प्रमुख कवियों में से एक हैं और इतिहास में रसखान को रस की खान कहा गया है। इनके काव्य में भक्ति व श्रृंगार रस दोनों की प्रधानता मिलती है। रसखान एक कृष्ण भक्त कवि थे और उन्होंने सगुण और निर्गुण दोनों रूपों में अपने कृष्ण के प्रति प्रेम और भक्ति को कविताओं के रूप में, savaiye के रूप में वर्णन किया है। तो इनका हम सबसे पहला सवैया करने जा रहे हैं, जो कि इस प्रकार है। मानुष हो तो वही रस खानी बसों, ब्रज गोकुल गांव के ग्वारन, जौ पशु हो तो कहा बस मेरो, चरो नित नंद की धेनु मंझारन। मानुष हो तो अर्थात अगर मैं मनुष्य के रूप में जन्म लूं तो मैं कहाँ बसूं? मैं गोकुल गांव के ग्वाले के रूप में जन्म लूं। जौ पशु हो तो अगर मेरा जन्म पशु के रूप में हो तो मैं उनकी गाय के रूप में जन्म लूं, कृष्ण की गाय के रूप में जन्म लूं। पाहन हो तो वही गिरी को जो, पाहन का अर्थ होता है पत्थर। तो अगर मैं पत्थर के रूप में जन्म लूं, पत्थर के रूप में मैं इस पृथ्वी पर आऊं, तो मैं उसी गिरी, उसी पर्वत का पार्ट बनूं, उसी पर्वत का पत्थर बनूं जिसको कृष्ण ने अपनी उंगली पर उठाया था, गोवर्धन पर्वत जो होता है, तो मैं उसी गिरी का पत्थर बनूं। जौ खग हो तो बसेरो करो, खग मतलब चिड़िया, पक्षी। तो अगर मैं पक्षी के रूप में जन्म लूं तो मैं कहाँ बसूं? मिली कालिंदी कूल कदम्ब की डारन। कालिंदी कूल कदम्ब की डारन में कौन सा अलंकार है? अनुप्रास अलंकार है, क्योंकि क क क तीन बार यहाँ पे रिपीटेडली आ रहे हैं। और कालिंदी हम यमुना नदी को भी कहते हैं, तो यमुना नदी के कूल मतलब किनारा, यमुना नदी के किनारे जो कदम्ब का पेड़ है उसी की डाली पर बसने वाला मैं पक्षी बनूं। इस प्रकार से उन्होंने पहले savaiye में अपने हर रूप में कृष्ण के यहाँ ही बसने की अपनी आभा को व्यक्त किया है। उन्होंने कहा है कि मनुष्य के रूप में जन्म लूं तो भी मैं गोकुल गांव का ही ग्वाला बनूं, पशु के रूप में जन्म लूं तो भी उन्हीं की गाय बनूं, और अगर पत्थर के रूप में भी जन्म लूं तो उसी पर्वत का पत्थर बनूं जिसको उन्होंने उठाया था, और अगर पक्षी के रूप में जन्म लूं तो भी मैं उसी डाली पर बैठने वाला, रहने वाला पक्षी बनूं जहां कदम के पेड़ के नीचे वो अपनी मुरली बजाया करते थे। दूसरा savaiya है, या लकुटी अरु कामरिया, पर राज तिहूँ पुर को तजि डारो, आठहूँ सिद्धि नवो निधि के सुख, नंद की गाई चराई बिसारो। इस savaiye में उन्होंने कृष्ण के वस्तुओं के प्रति, कृष्ण की हर एक वस्तु के प्रति अपना प्रेम और लगाव व्यक्त किया है। या लकुटी, लकुटी का अर्थात क्या है? आ, उनकी लाठी, अरु मतलब और, और कामरिया मतलब कंबल, मतलब कि उनके लाठी के लिए, उनके कंबल के लिए, उनकी मतलब वस्तुओं के लिए मैं अपने तीनों राज का लोक भी त्यागने को तैयार हूँ। अगर मुझे कोई बोले कि मैं आपको तीनों राज लोक का राज देता हूँ और उनकी कंबल और लाठी देता हूँ, तो मैं उनकी कंबल और लाठी को चुनूंगा। आठहूँ सिद्धि नवो निधि, मतलब जितनी सिद्धि और निधि करने के बाद जो यश प्राप्त होता है, जो धन प्राप्त होता है, मैं वह सब धन जो है वो कृष्ण की भक्ति के लिए, उनकी गाय चराने के लिए, उनके यहाँ ग्वाले के रूप में जन्म लेने के लिए, उन सबको उनके ऊपर न्यौछावर करने को भी तैयार हूँ। रसखान कबों इन आखिन सो, ब्रज के बन बाग तड़ाग निहारो, कौटिक एकल धौत के धाम, करील के कुंजन ऊपर वारो। रसखान तो कब से अपनी आंखों से ब्रज के जो बन बाग हैं और जो तड़ाग अर्थात की तालाब हैं, उन्हीं को निहारता आ रहा है। उसकी पूरी भक्ति जो है वो ब्रज गांव में ही है। कौटिक एक कलधौत के धाम, कौटिक मतलब करोड़ों और कलधौत के धाम मतलब सोने के महल, धाम इज महल और कलधौत मतलब सोने के। तो मैं करोड़ों सोने के महल भी न्यौछावर देने को तैयार हूँ। किस चीज़ के लिए? करील के कुंजन के ऊपर मार। एक कांटेदार झाड़ियाँ होती हैं, करील के कुंजन जिसको कहते हैं, झाड़ियों को कुंजन कहते हैं। तो मैं अपने सोने के महल को भी उनकी झाड़ियों, जो ब्रज में बसती झाड़ियाँ हैं, उनके ऊपर देने को, त्यागने को तैयार हूँ। तो इस प्रकार से उन्होंने इस savaiye में कृष्ण के प्रति अपने लगाव को, कृष्ण के वस्तुओं के प्रति अपने लगाव को व्यक्त किया है। तीसरा savaiya है, मोर पखा सिर ऊपर राखी हों, गुंज की माल गरे पहिरौंगी, ओढ़ी पीतम्बर लै लकुटी, बन गोधन ग्वार निसंग फिरौंगी। इस savaiye में रसखान ने गोपियों का वर्णन किया है कि वो किस प्रकार से कृष्ण की भक्ति में खुद को कृष्ण के रूप में ही ढालना चाहती हैं।
कहती हैं कि मोर पखा, मैं भी अपने आ, सर के ऊपर मोर पखा, जिस प्रकार से मयूर का पंख कृष्ण पहनते हैं, मैं भी पहनूँगी, गुंज की माला भी गले में पहनूँगी और ओढ़ी पीतम्बर, पीला वस्त्र मैं उसी प्रकार से ओढ़ के और लकुटी बन और लाठी लेकर गोधन ग्वारनी, जैसे वो ग्वाले, ग्वालों के साथ गाय, गैया चराने के लिए निकलते थे, मैं भी निकलूँगी। भाव तो वो ही मेरो रस खानी, सौ तेरे कहे सब स्वांग करूँगी। मुझे वो इतना भाते हैं कि मैं उनके लिए सारे स्वांग, सब कुछ करने, सब कुछ त्यागने और जैसा जैसा वो कह करते हैं वैसा वैसा करने को तैयार हूँ। या मुरली, मुरलीधर की अधरान धरी अधरा न धरूंगी, सब कुछ मैं करूँगी लेकिन मुरलीधर कृष्ण की जो मुरली है उसको अपनी अधरों पे, अपने होठों पे नहीं लगाऊँगी। गोपियाँ सब बनने को तैयार हैं, कृष्ण जैसे रूप धारण करने को तैयार हैं, परंतु उनकी मुरली को अपने होठों से नहीं लगाना चाहती हैं। तो अगला savaiye है आपका कि वो क्यों नहीं चाहती हैं, क्यों उनको मुरली से क्या उनकी आसक्ति है, ऐसी क्या चीज़ है। काननी दय अंगुरी रहिबो जब ही मुरली धुनि मंद बजई हैं। कहती हैं गोपियाँ कि अपने कानों में मैं उंगली उंगलियाँ डालकर उस मुरली की आवाज़ नहीं सुनूँगी जब मुरलीधर मुरली बजाएँगे। क्यों? तो मोहनी तानन सौ रस खानी अटा चढ़ी गोधन गई हैं तो गई हैं। मतलब वो जो इतनी मधुर धान, मधुर गान में जैसे कृष्ण भगवान जो हैं वो मुरली बजाते हैं, वो गाएँ तो गाएँ, लेकिन मैं अपने कानों में उंगली डाल के बैठ जाऊँगी, मैं नहीं सुनूँगी। टेरी कहों सिगरे ब्रज लोगिन काल ही को कितनो समुझई हैं। चाहे मुझे जो भी ब्रज के लोग हैं वो कितना भी समझाएं कृष्ण के बारे में, लेकिन फिर मैं अपने कृष्ण को अपने मन से, अपने मस्तिष्क से नहीं, अगर मैंने वो मुरली की आवाज़ सुन ली तो मैं कृष्ण को अपने मन से, अपने मस्तिष्क से नहीं निकाल पाऊंगी। माई रीवा मुख की मुस्कानी संहारी न जई हैं, न जई हैं, न जई हैं। मतलब कहते हैं कि कृष्ण का मदमोहक मुख देखकर मुझे अपने आप को, गोपियां कहती हैं, संभाला ही नहीं जाएगा और मैं सारी लाज शर्म छोड़कर उनकी ओर ही खींची चली जाऊंगी, खींची चली जाऊंगी और फिर मुझे कोई रोक नहीं सकता है। इस प्रकार से इन सवैयों के माध्यम से रसखान ने अपनी कृष्ण के प्रति आसक्ति और भक्ति का वर्णन किया है, जिनको उन्होंने बहुत ही सीधे शब्दों में लिखा है। तो आपका ये चैप्टर पूरा होता है। नेक्स्ट वीडियो में हम आपके काव्यखंड का अगला भाग करेंगे। Thank you.